आपके पास oppo k12 है, k12 pro है या फिर k12x है, तो उसके अंदर Screen recording ki setting kaise कर सकते हैं या फिर आप अपने फ़ोन में Screen recording kaise कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको ऊपर की साइड जाना है, अगर Screen recording करनी है तो ऊपर की साइड जाएंगे तो यहाँ पर आपको दिख जाता है, ऐसे स्वाइप करोगे तो Screen recording, इस पर आपको टैप करके होल्ड करना होता है। सबसे पहले तो यहाँ से आपका Screen recording चालू हो जाती है, टैप करके होल्ड करेंगे तो इसकी पूरी सेटिंग देखने को मिल जाती है इस तरह से, ठीक है। तो यहाँ आपको दिख जाता है Record system sound, यानी जो भी म्यूजिक या फिर कुछ भी प्ले होता है आपके फ़ोन में तो उसका साउंड अगर आप चाहते हैं कि रिकॉर्ड हो तो इसको आप enable कर लेंगे। बाकी Record microphone sound, इसको enable करते हो तो क्या होता है कि जब भी आप कुछ बोलते हो तो भी आपका रिकॉर्ड होता है, प्लस आपका मोबाइल का जो हो रहा होता है उसको भी करना है। बाकी अगर आपको मोबाइल का आवाज़ बंद करना है, यानी जो मोबाइल में रिकॉर्ड हो रहा है उसकी आवाज़ बंद करना, अपनी खुद की आवाज़ रिकॉर्ड करनी, तो इसको enable कर लेंगे, इसको डिसेबल कर देंगे। बाकी होता है डेफिनेशन, यानी कि इसकी क्वालिटी कैसी रखनी है, इस पर टैप करोगे तो यहाँ पर आपका मीडियम होता है और यहाँ पर आपका होता है लो। तो आपका कस्टमाइज पे करेंगे तो यहाँ पर आपका ये वाला ऑप्शन होता है, बाकी मीडियम पे कर दोगे तो यहाँ से आपका नॉर्मल चलता रहता है, ठीक है। तो ऐसे आपको जाके इस पर कर लेना होता है, कस्टमाइज़ करना हुआ तो, ठीक है। तो इस तरह से कर लेने के बाद अब नीचे की साइड जाओगे तो यहाँ पर आपको आता है फ्लोटिंग विंडो और स्टेटस बार। अगर आप जब भी Screen recording करते हो तो यहाँ पर आपका फ्लोटिंग विंडो टाइप में आता है या फिर स्टेटस बार में चाहिए, तो मैं स्टेटस बार में रखता हूँ, बाकी आपको जो भी रखना है यहाँ से कर लेंगे। बाकी रिकॉर्ड front camera video, यानी कि अगर आप जब भी Screen recording करते होंगे, जस्ट लाइक कि अभी मैं एक बार चालू कर देता हूँ ऐसे, ठीक है। तो जब भी आप Screen recording चालू करते हो तो यहाँ से आपका रिकॉर्डिंग चालू होने के साथ साथ यहाँ पर आपका जो कैमरा होता है ये भी आपका साथ में होने लगता है। तो कैमरा को हटाने के लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले तो ऊपर की साइड वापस से स्वाइप करोगे, यहाँ से आपको बंद करना है, इसको वाले ऑप्शन को जाके आपको बंद कर देना होता है। अब जब भी रिकॉर्डिंग करोगे तो अब आपके फ़ोन में जो कैमरा आ रहा था आपके फ़ोन में अब आना बंद हो जाएगा इस तरह से, ठीक है। बाकी यहाँ से आपको बंद करना, वापस से बंद कर सकते हो, बट मैं फ्लोटिंग रख के दिखा देता हूँ, नॉर्मली यहाँ पे रहेगा। बाकी अब आपको दिख जाता है शो स्क्रीन टच, यानी कि जब भी आप Screen recording करते हो तो उसकी जो एक जब भी टच जहाँ करते हो तो वहाँ पे एक पॉइंट बनता रहता है, तो उस टच को बंद करना है तो इसको आप enable कर लेंगे। बाकी वीडियो रिकॉर्डिंग को छेड़ने की कोई ज़रूरत नहीं, बल्कि जैसा है वैसा इसको रहने देना है। तो इस तरह से आप अपने फ़ोन में Screen recording ki setting कर लेंगे। बाकी Screen recording करना होगा तो ऊपर की साइड जाके यहाँ से आप Screen recording कर सकते हो। बाकी अगर आपके फ़ोन में अगर ये ऑप्शन मिसिंग हो तो इसके लिए अलग से वीडियो बना रखी है कंट्रोल सेटिंग के नाम से, आप जाके देख लीजिएगा। तो अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।